दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel ASR the Expert में। और जैसा कि आप जानते हैं, कुछ दिनों पहले हमने एक MUTUAL FUND Portfolio के ऊपर वीडियो बनाई थी, जहाँ पे हम बात, हमने बात करी थी एग्रेसिव इन्वेस्टर्स की, जहाँ पे high risk high reward returns के बारे में बात करी थी। आज की वीडियो होने वाली है हमारी एक Smart इन्वेस्टर्स के बारे में, जो रियलिस्टिक टारगेट लेते हैं, मॉडरेट रिस्क लेने के लिए एग्री करते हैं, साथ ही साथ में उनकी एक्सपेक्टेशंस भी मॉडरेट टू हाई रहती है। तो उन इन्वेस्टर्स को किस तरह का Portfolio बनाना चाहिए उसके ऊपर आज की वीडियो होने वाली है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, शेयर करें। वीडियो को थोड़ा सा क्रिस्प और छोटा बनाने के लिए मैं पहले ब्रेकआउट बता देता हूं किस तरह से स्प्लिट होना चाहिए, फिर एक एक दो दो MUTUAL FUND को सिर्फ सजेस्ट करूंगा, डिटेलिंग में नहीं जाएंगे उसको लेकर, और फिर बाद में हम इसको स्प्लिट करेंगे कि दस हजार रुपए का Portfolio तक किस तरह से स्प्लिट होना चाहिए, आठ हजार, पांच हजार, तीन हजार रुपए तक का, क्योंकि हर इंसान अलग लेवल पे आता है। तो इसी के ऊपर वीडियो होने वाली है। देखिए, सबसे पहले Smart इन्वेस्टर्स की बात मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि वो एक रियलिस्टिक टारगेट लेके जाता है किस तरह से काम करना चाहिए। कभी भी आप जब कोई पैसा लगाते हैं तो वो हमारी एक बहुत ही मेहनत से कमाई हुई इनकम का पार्ट होता है। पहले हम पूरे महीने जाके काम करते हैं, चाहे हम बिजनेस कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं या पढ़ा रहे हैं, कोचिंग दे रहे हैं, किसी भी तरीके के हम बिजनेस में हैं या किसी तरह के काम में, वहां से पूरे महीने काम करने का पैसा आता है, उसको फिर हम बहुत ही ध्यान से खर्च करते हैं अपने डेली लाइफ के ऊपर में, जिसमें से जो बचता है उसको हम इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। अब इतनी मेहनत से कमाए हुए पैसे को हम सिर्फ थोड़े से एक्स्ट्रा रिटर्न के चक्कर में रिस्क में नहीं डाल सकते। लेटेस्ट एग्जाम्पल जैसे था कि आपने फ्रैंकलिन के फंड के बारे में सुना होगा, डेट फंड्स कुछ बंद हुए थे। रीजन बीइंग क्या था, उन्होंने काफी ऐसी कंपनीज को लोन दिया था जो ट्रिपल ए रेटिंग में नहीं आती थी, तो जब उनसे पैसे वापस मांगने की जरूरत पड़ी, लिक्विडिटी क्रंच आया इनके ऊपर में, तो ये उसके आगे क्रम्बल कर गए और टूट गए और तब इन फंड्स को बंद करना पड़ा। ऐसे ही जगह पे हमको पैसा नहीं लगा के फंसाना है, हमारे को बहुत स्मार्टली काम करना होता है और रियलिस्टिक टारगेट लेना है। तो इसीलिए जो Smart इन्वेस्टर्स है उनके लिए सजेशन है कि वो अपने Portfolio का फिफ्टी परसेंट, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, फिफ्टी परसेंट उनको अपना इंडेक्स फंड के अंदर डालना चाहिए। इंडेक्स फंड कौन से फंड है, जैसे कि आपके निफ्टी को रिफ्लेक्ट करते हैं, सेंसेक्स को रिफ्लेक्ट करते हैं, तो इस तरीके के फंड्स में आप डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसमें इन्वेस्टमेंट करने के बेसिक से बहुत ही स्मार्ट तरह से आपको आंसर बता दूं, और इसमें जो पहला रीजन होता है कि लिक्विडिटी, आप दो तीन दिन के बाद कभी भी पैसा निकाल सकते हैं, आपको पैसा मिल जाएगा। सेकंड बड़ा इंपॉर्टेंट रीजन होता है कि इसमें एक्सपेंस रेशो, मतलब जब MUTUAL FUND को परचेज करते हैं वो लगभग मिनिमम के, मतलब नील के बराबर होते हैं, zero point one zero percent, मतलब एक रुपए का भी दसवां हिस्सा इन पे लगता है। एक फायदा ये रहता है। तीसरा फायदा क्या होता है, ये पैसिवली मैनेज होते हैं, मतलब जो हमारे निफ्टी फंड है या सेंसेक्स फंड है, ये डायरेक्टली इंडियन जीडीपी को रिफ्लेक्ट करते हैं। तो जो दुनिया देश की सबसे बड़ी पचास या तीस कंपनियां रहेंगी वही आएंगी। जो कंपनी खराब परफॉर्म करेगी वो ऑटोमेटिकली आपके Portfolio में से बाहर चले जाती है, और जो अच्छा कर रही है वो कंपनी आपके Portfolio का पार्ट रहती है। जब market डूबती है, जैसे अभी करंट सिनारियो चल रहा है, तो गवर्नमेंट लगातार बड़े-बड़े पैकेज लेके, स्टिमुलस पैकेज लेके आती है, जिसमें जो पैसा मिलता है वो इन बड़ी कंपनीज के पास में ही पहुंचता है, ताकि ये स्टेबल रखें देश की इकोनॉमी को। तो ये लॉन्ग टर्म में अगर आप इसको टारगेट लेके चलिए, देखिए अभी पिछले 10 से 12 साल में देखें तो 12 से 14 परसेंट के अप्रॉक्स की रिटर्न्स ये कंसिस्टेंट बेसिस पे दे रहे हैं और आने वाले टाइम के अंदर में इसको 15 से 20 परसेंट के एवरेज में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जो रिवार्ड है, कई MUTUAL FUND ऐसे भी रहे हैं जो रिसेंट टाइम के अंदर में जिन्होंने आपको 20 से 30 परसेंट का टारगेट भी करके दिया, 40 परसेंट भी हिट करके दिया है। लेकिन उन अगर MUTUAL FUND को देखो तो एक साल के अंदर में उनकी रिटर्न्स होती है 30 परसेंट, फोर्टी परसेंट, और बाकी सालों के अंदर में उनकी रिटर्न्स हो जाती है आपकी नेगेटिव भी जाती है पाँच परसेंट, सात परसेंट भी, क्योंकि ये मूड के ऊपर होता है किस तरह से market काम करे। जैसे आजकल फार्मा सेक्टर चल रहा है, आगे वाले साल पिछले सालों में बिल्कुल डल पड़ा हुआ था। तो इस तरीके से आपको रिटर्न्स के पीछे नहीं भागना है, एक स्ट्रॉन्ग फंड के पीछे भागना है। तो यहाँ पे आप काम कर सकते हैं इंडेक्स फंड के साथ में, 50 परसेंट आपको इंडेक्स फंड में फ्लश करना है और इसमें यूटीआई का और एचडीएफसी के इंडेक्स फंड बहुत अच्छे हैं। और इसके अलावा भी आपको जो कंपनी का MUTUAL FUND पसंद है आप ले लीजिए, मोर और लेस सबकी expense ratio, returns, performance equal होगी क्योंकि market को रिप्लिकेट करते हैं। तो ये पैसिवली मैनेज फंड है, 50% वेटेज इंडेक्स फंड में जाएगा, 20% वेटेज इसका नेक्स्ट जो जाता है वो देंगे हम ब्लू चिप फंड को। ब्लू चिप फंड को इंपॉर्टेंस क्यों दी गई है? क्योंकि ब्लू चिप वो कंपनीज होती हैं जो कंसिस्टेंट बेसिस में लॉन्ग टर्म में परफॉर्म करती है, जिनमें पैसा लगाते वक्त में इंसान को सोचना ही नहीं होता। अगर आपको बहुत पुरानी कहावत है, टाटा बिरला हमारे टाइम में जैसे पहले बोलते थे, इस तरह से रिलायंस है, तो बड़े सेठ हैं, इनका डूबने का चांसेस ना के बराबर है। ऐसी जगह पे जाके आपको पैसा लगाना होता है तो वो blue chip companies, blue chip mutual fund वो होते हैं जो टॉप कंपनीज को ही पिक करते हैं, उनके स्टॉक्स परचेज करते हैं जो market में सबसे अच्छा कंसिस्टेंट बेसिस में परफॉर्मेंस कर रही है। तो यहाँ पे हम 20 परसेंट की इन्वेस्टमेंट करेंगे Portfolio की। Axis blue chip fund, Mirae asset emerging fund, बहुत अच्छे फंड्स हैं जो ये रेफरेंस के लिए बता रहा हूं। आप ब्लू चिप कैटेगरी में से कोई सा भी MUTUAL FUND ले सकते हैं। इन दो को मैंने रेफरेंस के लिए बताया आपको। इसके अलावा अगला जो आता है मेरे पास में, आपने 70 परसेंट कवर कर लिया, 30 परसेंट बचा था, 15 परसेंट में जाऊंगा मल्टी कैप कैटेगरी के अंदर में। मल्टी कैप कैटेगरी को मैं क्यों इंपॉर्टेंस देने की बात कर रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे आपका large cap, mid cap, small cap तीनों को कवर करा जाता है। लार्ज कैप के अंदर 60 परसेंट की वेटेज दी जाती है, 30 परसेंट की वेटेज मिड कैप के अंदर होती है, अप्रोक्सीमेटली 5 से 10 परसेंट की वेटेज स्मॉल कैप के अंदर में दी जाती है। तो यहाँ पे रिस्क बहुत अच्छी तरह से मैनेज हो पाता है। लार्ज कैप के जो सेफ्टी और पोटेंशियल ग्रोथ का होता है वो भी मिलता है, साथ में मिड और स्मॉल कैप आपको अप्रोक्सीमेटली 40 परसेंट कवरेज करते हैं। तो जो फास्ट पेस में इकोनॉमी अगर भागती है तो आप अच्छे रिटर्न्स को पा सकें। तो ये एक मल्टी कैप कैटेगरी है, जरूर होनी चाहिए 15 परसेंट की। और लास्ट का 15 परसेंट हम रिस्क लेने के लिए भी देना चाहते हैं थोड़ा सा, कि अगर ये कैटेगरी चल जाए तो क्या होती है, तो हम जाते हैं थीमेटिक कैटेगरी के अंदर में। देखिए थीमेटिक कैटेगरी वो होती है जो पर्टिकुलर थीम को कवर करके जाती है। इसको हाई रिस्क में क्यों करते हैं, क्योंकि ये पूरे market में इन्वेस्टमेंट नहीं करते, एक पर्टिकुलर सेक्टर्स को ज़्यादा जाकर टारगेट करते हैं। तो यहाँ पे रिस्क होता है कि अगर वो सेक्टर बूम पे नहीं चल रहा है तो इसकी परफॉर्मेंस अंडर परफॉर्म रहेगी, तो इसको हम टाइम टू टाइम वॉच करते रहेंगे, स्विच इन स्विच आउट कर सकते हैं यहाँ पे। तो 15% की वेटेज देंगे हम अपने थीमेटिक फंड को। इसके अंदर में आप देखिए आज की तारीख में फार्मा सेक्टर्स बहुत बूम पर है, तो आप आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का फार्मा फंड को ले सकते हैं, ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। इसके अंदर में अगर आप देखेंगे रिटर्न्स भी 30-35% की चल रही है, जो कि फिनोमिनल है आज की तारीख में, लेकिन पीछे के रिटर्न्स उतनी अच्छी नहीं थी, पर हमको फ्यूचरिस्टिक टारगेट भी देखना पड़ता है कई बार लाइफ में लेके, तो आप इसके संग काम कर सकते हैं। इसके अलावा एक टाटा का बैंकिंग एंड फाइनेंस फंड है, मतलब बैंकिंग एंड फाइनेंस फंड में से कोई सा भी एक फंड ले सकते हैं आप। ये सेक्टर काफी एक्सपेक्टेशन रहती है हमेशा अच्छा करने के लिए, क्योंकि निफ्टी के अंदर भी अगर आप देखें टोटल वेटेज में से 30 से 40% की वेटेज आपकी बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सेक्टर से है, है तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्टर काम करे। निफ्टी बैंक्स की बेसिकली रिप्रेजेंटेशन होती है इसके अंदर में, आप यहाँ वेटेज दे सकते हैं। तो अगर मैं सम अप करूं अगर टोटलिटी के अंदर में 50% वेटेज इंडेक्स फंड को आती है, 20% ब्लू चिप फंड को आती है, 15% मल्टी कैप के अंदर में, 15% आपके रिस्क वाली जो आती है थीमेटिक फंड के अंदर में। अब इसको स्प्लिट करने जाते हैं हम अगर अमाउंट वाइज दस हजार रुपए को मैं स्प्लिट करता हूं तो 50% के अकॉर्डिंगली मोर और लेस पांच हजार रुपए मंथली SIP में आप इंडेक्स फंड के अंदर डालेंगे, दो हजार रुपए आप ब्लू चिप फंड के अंदर डालेंगे, पंद्रह सौ रुपए आप डाल सकते हैं मल्टी कैप फंड के अंदर में और पंद्रह सौ रुपए डालेंगे थीमेटिक फंड के अंदर में। इस तरह से एक दस हजार रुपए वाले का Portfolio बनता है। अगर सेम परसेंटेज को लेकर मैं आठ हजार रुपए आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं तो हमारा क्या जाएगा, चार हजार रुपए जाएंगे इंडेक्स फंड के अंदर में, सोलह सौ रुपए जाएंगे आपके ब्लू चिप फंड के अंदर में और बारह सौ बारह सौ रुपए आपके जाएंगे मल्टी कैप और थीमेटिक फंड के अंदर में। यही अगर Portfolio पांच हजार का हो जाता है तो ढाई हजार रुपये पाँच पचास परसेंट जो हमारा हो जाता है, मतलब ढाई हजार रुपये इंडेक्स फंड के अंदर में, हजार रुपए जो आपके जाते हैं वो जाते हैं आपके ब्लू चिप फंड के अंदर में और seven fifty rupees each multi cap और थीमेटिक फंड के अंदर में। अब बहुत छोटा Portfolio है, अगर आप सोचिए स्टार्ट कर रहे हैं तीन हजार रुपए का ही आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो कोई बात नहीं, कितने भी अमाउंट से इन्वेस्टमेंट करें, इसमें भी हम स्प्लिट कर सकते हैं। लगभग पंद्रह सौ रुपये हम डालेंगे इंडेक्स फंड के अंदर में, छह सौ रुपये डालेंगे हम अपने थीमेटिक वो ब्लू चिप फंड के अंदर में और साढ़े चार सौ रुपये के हिसाब से हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं मल्टी कैप और थीमेटिक फंड को। और अगर आप चाहें तो मल्टी थीमेटिक फंड को नहीं रखना चाहते, काफी सिक्योर तरह से काम करना चाहते हैं, तो मल्टी कैप कैटेगरी के अंदर में थोड़ी सी वेटेज बढ़ा सकते हैं और थोड़ी वेटेज मतलब जो 15% हम थीमेटिक फंड का है उसको स्प्लिट करके ब्लू चिप फंड और मल्टी कैप फंड के अंदर में स्प्लिट कर सकते हैं। इस तरह से हम अपने Portfolio को बड़े स्मार्ट तरह से बना सकते हैं। एक चीज याद रखें, जब भी आप SIP करते हैं तो डायरेक्ट फंड MUTUAL FUNDS को लीजिए, ग्रोथ फंड को लीजिए, ताकि जो भी डिविडेंड की इनकम होती है वो री इन्वेस्ट हो जाए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो SIP होती है वो लाइफ टाइम के लिए सेम वैल्यू नहीं होती, हर साल उसमें टेन परसेंट का इंक्रीमेंट कर दीजिए, जिस तरह से आपकी इनकम बढ़ रही है, market में महंगाई बढ़ रही है, तो आपके जो लाइफ के टारगेट्स गोल थे, आज की तारीख में आप अगर आज समझते थे 50 लाख गुड इनफ है फ्यूचर में है, तो वो अगले साल 60 लाख गुड इनफ रहेंगे और उसके अगले साल के बाद में 70 लाख गुड इनफ रहेंगे। तो इस तरह से आपको अपनी रेगुलर SIP को भी टॉप अप करते जाना है टाइम के साथ में। ये स्प्लिट इतना अच्छा है जो मैंने आपको बताया है, अगर आप देखेंगे 4 से 5 साल के अंदर में अपने MUTUAL FUND Portfolio को स्टडी करेंगे तो आप पाएंगे डेफिनेट लेवल पे आप 15 से 20% के अप्रॉक्स की CAGR पा रहे होंगे, और ये बहुत सेफ है। जबकि जो बहुत हाई टारगेट के लिए जा रहा है वो भी ये अपने हाई टारगेट के साथ में भी 20 से 22% ही हार्डली कर सकता है अगर उसके फेवर में सब कुछ market चलती है तो उसके बावजूद भी। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब।